Hello and welcome to the India news destroyer. This is Chetan और रिसेंटली भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कनाडा के ऊपर पहली बार अपनी कमेंट की और सख्त चेतावनी देते हुए ये कहा है कि आप लोग जो भारत के नागरिकों के ऊपर कायरतापूर्ण हमले कर रहे हो, हमारे राजदूतों को डरा धमका रहे हो, ऐसा करके आप भारत को कभी कमजोर नहीं कर सकते। और कनाडा से हम कहना चाहेंगे कि आप जिस रूल ऑफ लॉ की बात करते हो, आप जिस अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करते हो, उसका पानी थोड़ा आप भी पी लीजिए, दुनिया को मत पाठ पढ़ाइए। देखिए, हमारे प्रधानमंत्री की कमेंट अब आई है इतने सालों बाद, जबकि इसके पहले कनाडा ने बहुत सारी भारत विरोधी गतिविधियां अपने यहाँ चलाई, लेकिन अभी क्यों आई है, इसके पहले क्यों नहीं आई, ये भी हमें समझने की ज़रूरत है। लेकिन इससे पहले हम ये समझेंगे कि एक्चुअली हुआ क्या है। कहानी कुछ ऐसी है कि ये है कनाडा और कनाडा के अंदर एक स्टेट है ओंटारियो, जहां पर कनाडा की राजधानी ओटावा है। ये ओंटारियो कनाडा की सबसे ज़्यादा आबादी वाला राज्य है। एरिया वाइज अगर आप देखोगे या फिर हम क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो कनाडा का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। अब इस राज्य में एक जगह है ब्रेम्पटन, जहां पर हिंदू महासभा नाम का एक मंदिर है। जाहिर सी बात है, अगर वहां पर मंदिर है तो लोग भी बड़ी मात्रा में आते जाते होंगे। इसी जगह पर भारत का उच्चायोग एक शिविर आयोजित करता है with the help of Hindu Mahasabha मंदिर। ये शिविर इसलिए रखा गया था कि भारत के नागरिकों को कनाडा में कोई प्रॉब्लम ना आए, चाहे वो डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड हो या फिर किसी और चीज़ से। क्योंकि जब एक देश के नागरिक दूसरी जगह जाते हैं तो उन्हें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ये चीज़ आपने भी खुद फील की होगी, देखी होगी कि जब आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, रहने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर आपको अपना एड्रेस चेंज करवाना पड़ता है। ओके, ठीक उसी वक्त ठीक उसी वक्त कनाडा के नागरिक जो अपने आप को खालिस्तानी विचारधारा का समर्थक मानते हैं, जो भारत की संप्रभुता को चैलेंज करके ये बोलते हैं कि ये लोग भारत से अलग एक खालिस्तान नाम का नया देश बनाएंगे, ये उग्रवादी लोग ब्रेम्पटन के हिंदू महासभा मंदिर में घुसते हैं और लोगों पर हमला करना शुरू कर देते हैं और यहीं से भारत और कनाडा के बीच फिर से लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। क्योंकि जब भारत के उच्चायोग ने शिविर आयोजित किया था तो उसके साथ में हमने कनाडा से ये कहा था कि यहाँ पर भारत विरोधी तत्व पाए जाते हैं, इसलिए हमें पर्याप्त सुरक्षा आप लोग प्रोवाइड कीजिए। लेकिन कनाडा तो कुत्ते की पूंछ है, वो कैसे सीधी होगी? हमारे उच्चायोग को सुरक्षा मुहैया करवाने के कोई कदम इन्होंने नहीं उठाए। इवन जब ये आतंकवादी अपना सिर उठा रहे थे तब वहां की एजेंसियों ने भी कोई कार्रवाई नहीं की। इस घटना के विरोध में भारतीय मूल के हिंदू और सिख समुदाय ने एकजुटता दिखाई और शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट किया इन आतंकवादियों के दुस्साहस के खिलाफ। यहाँ तक आपको बातें थोड़ी समझ आ गई होंगी। अब कहानी में ट्विस्ट आता है। जो हमारे हिंदू भाई बहन हैं, हमारे जो सिख भाई बहन हैं, जो शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट कर रहे थे, इस शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट को हिंसा में बदलने की जिम्मेदारी कनाडा की सरकार ने उठा ली।
कनाडा ने शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट को तितर बितर करने के लिए, इस शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट को खत्म करने के लिए पुलिस को भेजा। पुलिस आई और पुलिस ने माराकूटी शुरू कर दी। किन लोगों पर? जो शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन कर रहे थे। जबकि सच में पुलिस को कार्रवाई किन लोगों पर करनी चाहिए थी? खालिस्तानी तत्वों पर, है ना? आप जस्टिन ट्रूडो का ट्वीट देखिए, इसमें ये भाई साहब बोल रहे हैं कि हिंदू महासभा मंदिर पर जो अटैक हुआ है वो अनएक्सेप्टेबल है। कनाडा के हर लोगों को धर्म को स्वतंत्र और सुरक्षित तरीके से पालन करने का अधिकार है। लेकिन ये आगे क्या बोलते हैं आप वो देखिए। ये आगे बोल रहे हैं कि समुदाय की सुरक्षा और इस घटना की जांच के लिए तुरंत प्रतिक्रिया देने के लिए पील पुलिस को धन्यवाद। आप इमेजिन करके देखिए, पकड़ना आतंकवादी को चाहिए था, लेकिन इनकी पुलिस मासूम लोगों को पकड़ रही थी और इनके जो प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो है वो पुलिस को इस बात की शाबाशी दे रहे हैं, वाह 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 आपने क्या काम किया है। जबकि इनकी खुद की पुलिस में खालिस्तानी आतंकवादी भरे पड़े हैं। और जब ये घटना हुई, जिन लोगों ने हिंदू महासभा मंदिर पर हमला किया था, उस मामले में किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया, ना ही किसी को जिम्मेदार ठहराया गया। मतलब मेरा यहाँ पर कहने का ये है कि हिंदू महासभा मंदिर पर खालिस्तानी लोगों ने जो हमला किया था वो एक पूरी सोची समझी साजिश थी, जिसमें ना सिर्फ खालिस्तानी लोग थे बल्कि इसमें पुलिस प्रशासन का सीधा सीधा हाथ था। और इसीलिए हमारे प्रधानमंत्री ने ये कनाडा से बोला है कि मैं कनाडा में एक हिंदू मंदिर पर जानबूझकर किए गए हमले की कड़ी निंदा करता हूँ। हमारे राजनयिकों को डराने धमकाने की कायरतापूर्ण कोशिश भी उतनी खतरनाक है। हिंसा के ऐसे कृत्य कभी भी भारत के संकल्प को कमजोर नहीं करेंगे। हम कनाडा की सरकार से न्याय सुनिश्चित करने और कानून के शासन को बनाए रखने की उम्मीद करते हैं। देखिए, आजकल दुनिया भर में भारत के हितों को नुकसान पहुंचाने के नए-नए हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। पहले खालिस्तानी लोग क्या करते थे, मंदिरों पर हर कुछ लिख देते थे, उनको तोड़ देते थे, भारत के दूतावास पर हमले करते थे, इवन भारत के तिरंगे का अपमान भी इसमें शामिल है। लेकिन अब ये लोग भारतीय मूल के नागरिकों पर हमला कर रहे हैं, भारत के लोगों को मारने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमले हमने पहले अमेरिका में देखे, ये हमले अब हमें बांग्लादेश में देखने को मिल रहे हैं। कुछ दिन पहले की बात है, नवरात्रि के टाइम हिंदू मंदिर पर पेट्रोल बम फेंके गए थे, अगर आपको याद हो तो। और अब ये कनाडा में हो रहा है। लेकिन मेरा यहाँ पर सवाल है कि हम किन लोगों से न्याय की उम्मीद कर रहे हैं? हम किस देश से ये बोल रहे हैं कि आप रूल ऑफ लॉ को बना कर रखें? उस देश के प्रधानमंत्री से जिसकी कुर्सी खुद आतंकवादियों के कंधे पर रखी हुई है। क्या आपको लगता है कि जिसने अभी तक इस मामले में कुछ नहीं किया वो आगे भी कुछ करेगा? हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ये वही जस्टिन ट्रूडो है जो भारत के खिलाफ जहर उगलने वालों का स्टैंड लेकर अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात करता है। वही दूसरी ओर जब ये आतंकवादी तत्व इनके लोगों की धार्मिक भावनाओं को आहत करने का काम करते हैं, तब इनकी पुलिस कोई एक्शन नहीं लेती। सही मायने में अगर आप देखोगे तो कनाडा में रूल ऑफ लॉ नाम की कोई चीज़ ही नहीं बची। इनकी गवर्नमेंट के हर स्तर पर, आतंकवादी लोग भरे पड़े हैं। जैसे पाकिस्तान का सिस्टम है, चाहे वो पुलिस हो या फिर एडमिनिस्ट्रेशन या फिर वहाँ की सरकार। कनाडा में जो हिंदू सांसद चंद्रा आर्या है वो यही तो बोल रहे हैं कि कनाडा के खालिस्तानी चरमपंथियों ने आज हद पार कर ली। हिंदू कनाडाई श्रद्धालुओं पर खालिस्तानियों का हमला दिखाता है कि कनाडा में खालिस्तानी हिंसक चरमपंथ कितना गहरा और बेशर्म हो चुका है। हमारे जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने भी इस पर कमेंट की है और उनकी तरफ से यहाँ पर तीन बड़ी कमेंट हमें देखने को मिली और ये तीन बड़ी कमेंट क्या है हम उसे समझते हैं। पहली ये है कि कनाडा ने बिना कोई एविडेंस दिए भारत के ऊपर आरोप लगाने का एक पैटर्न डेवलप कर लिया है। आपने निज्जर हत्याकांड के बारे में सुना होगा, आपने पन्नून केस के बारे में सुना होगा। कनाडा बिना सबूत के ये बोल रहा है कि निज्जर सिंह की हत्याकांड में भारत का हाथ था। शायद कनाडा को ये समझना चाहिए कि जब आप किसी देश पर इतने बड़े आरोप लगा रहे हो तो आपके पास इसके स्ट्रॉन्ग एविडेंस होना चाहिए, लेकिन इनके पास एविडेंस का ई तक नहीं है। भारत सरकार यही तो बोल रही है कि यार आप एटलीस्ट सबूत तो दो, आप एविडेंस तो दो, आप हम पर ऐसे कैसे इल्ज़ाम लगा सकते हो। दूसरी बात हमारे विदेश मंत्री ने ये बोली है कि कनाडा हमारे डिप्लोमेट्स की निगरानी कर रहा है, जिसे हम किसी भी तरह स्वीकार नहीं करेंगे। इसका लेटेस्ट एग्जाम्पल आप समझिए। रिसेंटली कनाडा ने ये बोला था कि भारत के डिप्लोमेट्स पर शक है कि निज्जर हत्याकांड में उनके हाथ हैं, तो हम इसकी पुलिस जांच करवाना चाहते हैं। मतलब हमारे डिप्लोमेट्स को ये लोग बेवजह परेशान कर रहे हैं और इसीलिए भारत ने संजय वर्मा समेत छह डिप्लोमेट्स को भारत वापस बुला लिया था। तीसरी बात जयशंकर जी ने ये बोली है कि कनाडा ने आतंकवादियों को पॉलिटिकल स्पेस दे रखा है कि आपका जो मन करे आप वो करिए, आप भारत के ऊपर कुछ भी कमेंट कीजिए, आप भारत के खिलाफ कुछ भी करिए। कनाडा की बड़ी-बड़ी संस्थाओं में खालिस्तानी घुस चुके हैं, चाहे पुलिस हो या फिर उनकी सरकार, हर स्तर पर आपको वहां पर खालिस्तानी देखने को मिलेंगे। देखना दिलचस्प होता है कि आगे क्या होता है। सो आज के लिए इतना ही। Take care and thank you.